श्राप पानी पिला लेने को कहा, किन्तु उसने मना कर दिया। बुड़िया ने अपनी पुत्री को लालच देते हुए कहा, बेटी मैं अपना काम बीच में नहीं छोड़ सकती, तुम बेल को तालाब से पानी पिला लाओ, वापस आने पर मैं तुम्हें हलवा खिलाओं की। हलवे के लालच में उसकी बेटी बेल को पानी पिलाने ले जाने को तियार हो गई, तालाब उसके घर से कुछ ही दूरी पर था, तपती दुपहर में उसका मन तो नहीं चाह रहा था, लेकिन हलवे के लालच में वे बेल को लेकर चल दी, कुछ दूर चलने के बाद उसने सो प्यासा ही तरपता रहा, गुस्से में आकर बैल ने उस लड़की को श्राब दे दिया, जिस तरह आज तुने मुझे पानी के लिए तरसाया है, उसी तरह अगले जन्म में तु चातक पक्षी बन कर हमेशा पानी को तरस्ती रहेगी, और आज तक चातक पक्षी तालाब होने क बावजूद आसमान की और देखता बरसात का इंतजार करता रहता है, कथा सार, दूसरों को दुख पहुचा कर अपने सुक की कलपना करना ठीक नहीं, ऐसे सुक का उपभोग अधिक समय तक नहीं हो पाता, हलवे के लोब में जेवा सुक को आतर लड़की के साथ भी ऐसा ही हुआ, जो बैल को प्यासा ही लोटा लाई, लेकिन आने वाले जनव में स्वैम पाने की बूंद को तरस कई धन्यवाद, अपने मन के भाव नीचे कमेंट बोक्स में जरूर लिखें वे वीडियो को लाइक वे मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें आओ मिलकर सफर तै करें धरम से अध्यातम की और